यह सिक्स वाला वर्जन है इसका टॉप स्पीड को चेक करेंगे और सिर्फ राइडर पोजिशन पर नहीं मेरे साथ है मेरे भाईया जो बिल्टू भाईया है गाहों से आये हैं तो यही चलाते हैं बाइक को तो आज मैं इनको बैठा हूंगा पीछे मैं राइड करूंगा फि इलियन को बैठा करके तो चलिए बिना टाइमेस्ट करते हुए जो है वीडियो को सुझ कर लेते हैं चलिए भीया को बठा लेते हैं पीछे इसके लिए हम मैरेन ड्राइब पे आ चुके हैं जो अभी दोपर का टाइम है काफी ज्यादा धूप है और रोड पुरा खाली है क अभी के बार एक दो ट्रक आ रही है लेकिन हम ट्रक को जाने देते हैं उसके बाद जो है वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो गाइस यह सिक्स वाला वरुटे ने पावर बहुत जाता है बड़ी का भाई ओ भाई साब 80 के आज पास 90 जले जाना चाहिए तो गाइस प्लियन को बैठा कर आप 90 से जादा नहीं जा सकते हैं अंदाजा लगा सकते हैं अगर आप अकेले बैठके राइड करते हैं फिर जो है टॉपी स्कूड को चेक करते हैं तो फिर रेजल्ट काफी अच्छी जो है निकल के आएगे तो टॉपी स्पीड तो यह थी 90 के साथ पहले जो बाइक थी स्क्लेंडर प्लस वो 90 95 तक विटाउट क्लियन जाती ती मतलब अगर आप खुद से राइड करते हैं तब जाती थी लेकिन अभी भाई साब रेजल्ट काफी जादा खुलके आ रहा है और इसका सिर्फ फर्स्ट सर्वीस ही हुई है यह इतना अच्छा परफॉमेंस दे रही है इसे थी एक छोटा सा टॉप स्पीड टेस्ट के साथ तो वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजाए चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब जरू कर लेना और जो है मेरे बाइक अपाचे आटी आर 164 वी उसके लिए मैंने हैं को सब्सक्राइब करके रख लो मैं इंस्टाल करने वाला हूं अपने अपाचे आटी आर 164 वी के लिए तो गाइस थैंक्स वर वाचिंग इस वीडियो मिलते हैं अगले वीडियो में